वायुमंडल वस्तुतः गैसों का एक मिश्रण है जो गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण पृथ्वी सतह के साथ सदैव संलग्न अथवा लटका रहता है। इसका घनत्व ऊंचाई के साथ कम होता जाता है। यह पृथ्वी का सुरक्षा कवच है, जो उल्कापात और हानिकारक विकिरणों से पृथ्वी की रक्षा करता है। वायुमंडल में संपन्न होने वाली शक्तियाँ और प्रक्रियाएँ वनस्पति सहित जीवधारियों के जीवन को बनाए रखने के लिए अनुकूल दशाएँ प्रदान करती है। वायुमंडल एक विशाल प्राकृतिक हरित ग्रह की भांति कार्य करता है, जिससे पृथ्वी पर दिन एवं रात के तापमान में अधिक अंतर नहीं आ पाता है। यह सूर्य से आने वाले लघु तरंगी विकिरण को तो पृथ्वी सतह तक आने देता है, लेकिन पृथ्वी सतह से होने वाले दीर्घ तरंगी पार्थिव विकिरण को अवशोषित कर यह पृथ्वी का औसत तापमान लगभग 15 डिग्री सेंटीग्रेड बनाए रखता है। वायुमंडल की संरचना। उपलब्ध साक्ष्यों के आधार पर वायुमंडल की ऊर्ध्वाधर संरचना को चार मंडलों अथवा परतों में विभाजित किया गया है। इस विभाजन का मुख्य आधार तापमान संबंधी विशेषताएँ हैं। यद्यपि इन तापमान संबंधी विशेषताओं को वायु का दाब एवं घनत्व जैसी विशेषताएँ भी प्रभावित करती हैं। वायुमंडल की ऊर्ध्वाधर संरचना के विभिन्न परतों में यदि हम तापमान संबंधी दशाओं के इस ग्राफ को देखें तो स्पष्ट हो जाता है कि किस तरह से विभिन्न परतों में तापमान संबंधी दशाओं में अंतर पाया जाता है। क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है। यह कमी 15 डिग्री सेंटीग्रेड से क्षोभ सीमा के समीप माइनस पचपन डिग्री सेंटीग्रेड तक की होती है। मध्य मंडल में तापमान ऊंचाई के साथ बढ़ता है और यह तापमान माइनस पचपन डिग्री सेंटीग्रेड से समताप सीमा के समीप पाँच डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुँच जाता है। मध्य मंडल में तापमान में पुनः ऊंचाई के साथ कमी आती है। यह कमी पाँच डिग्री सेंटीग्रेड से सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक की होती है। तापमंडल में तापमान ऊंचाई के साथ पुनः बढ़ता है और यह तापमान लगभग 1500 डिग्री सेंटीग्रेड से 1700 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच पहुँच जाता है। वायुमंडल की इस ऊर्ध्वाधर संरचना में हम वायुमंडलीय दाब के ग्राफ को देखें तो स्पष्ट होता है कि जैसे जैसे ऊंचाई की ओर बढ़ते हैं, वायुमंडलीय दाब में कमी आती जाती है। समुद्र तल पर औसत वायु भार 1013 मिलीबार रहता है, जो धीरे धीरे ऊपर जाने पर कम होता जाता है और क्षोभ सीमा के समीप यह 150 मिलीबार के आसपास रह जाता है। तदुपरांत जैसे जैसे हम क्षोभ सीमा से ऊपर की ओर बढ़ते हैं, वायुमंडल में वायुमंडलीय दाब में निरंतर कमी आती जाती है और यह कमी इस बात का द्योतक है कि हम जैसे जैसे ऊपर की ओर जाते हैं, वायुमंडल विरल होता जाता है। क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत है जो पृथ्वी सतह के साथ जुड़ी हुई है। इस परत में ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती जाती है। इससे इस बात की पुष्टि होती है कि वायुमंडल सूर्य से आने वाले लघु तरंगी विकिरण से गर्म नहीं होता है, अपितु पृथ्वी सतह से होने वाले पार्थिव विकिरण से गर्म होता है। इसकी ऊंचाई भूमध्य रेखा पर 16 से 18 किलोमीटर तथा ध्रुवों पर 6 से 8 किलोमीटर तक पाई जाती है। क्षोभ मंडल की ऊंचाई स्थान, समय और ऋतुओं के अनुसार परिवर्तनशील होती है। इस परत में ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है। यह कमी औसत रूप से प्रति एक मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड अथवा 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड प्रति एक किलोमीटर की दर से होती है। इसे तापमान की सामान्य ह्रास दर अथवा पर्यावरणीय ह्रास दर भी कहते हैं। यह ह्रास दर अवस्थिति, दिन के समय, प्रचलित मौसमी दशाओं और ऋतु अनुसार परिवर्तनशील होती है। क्षोभ सीमा के समीप भूमध्य रेखा पर तापमान माइनस अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड और ध्रुवों पर माइनस साठ डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है। अर्थात भूमध्य रेखा पर क्षोभ सीमा के समीप तापमान ध्रुवों की अपेक्षा कम होता है। इसका कारण यह है कि क्षोभ मंडल की ऊंचाई जितनी अधिक होगी, तापमान में कमी भी उतनी ही अधिक होगी। आपको मालूम है कि क्षोभ मंडल की ऊंचाई भूमध्य रेखा पर 16 से 18 किलोमीटर है और ध्रुवों पर यह 6 से 8 किलोमीटर के बीच ही है। अतः भूमध्य रेखा पर ऊंचाई के साथ तापमान में होने वाली कमी अधिक होती है। फलस्वरूप क्षोभ सीमा के समीप भूमध्य रेखा पर तापमान ध्रुवों की अपेक्षा कम पाए जाते हैं। क्षोभ मंडल में वायु का ऊर्ध्वाधर प्रवाह होने से संवहनी धाराओं का एक क्रम स्थापित हो जाता है। वायु का ऊर्ध्वाधर प्रवाह जिस ऊंचाई तक होता है, उस ऊंचाई तक क्षोभ मंडल का विस्तार सामान्यतया पाया जाता है। इस मंडल को संवहनीय परत के नाम से भी जाना जाता है और मौसम संबंधी समस्त घटनाएँ इसी मंडल में घटित होती है। जलवाष्प का बनना, संघनन प्रक्रिया का अस्तित्व में आना, वृष्टि का होना, चक्रवात, प्रतिचक्रवात और अन्य वायुमंडलीय विक्षोभ आदि सभी इसी मंडल में घटित होते हैं। वायुमंडल के प्रदूषण की अधिकांश घटनाएँ भी इसी मंडल से संबंधित हैं। क्षोभ सीमा। क्षोभ मंडल एवं समताप मंडल को पृथक करने वाला संक्रमण क्षेत्र है, जो क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच होने वाले वायु के ऊर्ध्वाधर प्रवाह को रोकता है। इस संक्रमण क्षेत्र में तापमान की विलोमता पाई जाती है, अर्थात ऊंचाई के साथ तापमान घटने की बजाय बढ़ता है और इसके निचले भाग पर भूव्यावर्ती पवन, जियोस्ट्रोफिक विंड, जिसे जेट स्ट्रीम कहते हैं, क्षैतिज रूप में प्रवाहित होती है। समताप मंडल। क्षोभ मंडल के ऊपर 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक इस मंडल का विस्तार है। इसमें ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ता जाता है। क्षोभ सीमा के समीप जो तापमान माइनस पचपन डिग्री सेंटीग्रेड होता है, वो इस मंडल के ऊपरी भाग पर लगभग पाँच डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है। तापमान का यह बढ़ना ग्रीष्म ऋतु में अधिक स्पष्ट होता है। ओजोन गैस इसी मंडल में 20 से 25 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। ओजोन गैस, आप जानते हैं, इसका रासायनिक नाम O3 है और यह नीले कलर की गैस है जो सूर्य से आने वाले पराबैंगनी विकिरण का अवशोषण कर पृथ्वी पर उष्मा के संतुलन को बनाए रखने में मदद करती है। ओजोन गैस द्वारा सूर्य से आने वाली अत्यधिक ऊर्जावान पराबैंगनी विकिरणों के अवशोषण से इस मंडल में तापमान में वृद्धि होती है। समताप मंडल में ऑक्सीजन का ओजोन में बदलना और ओजोन का ऑक्सीजन में बदलना निरंतर चलता रहता है। यह एक प्राकृतिक घटना है। ऊपरी समताप मंडल में 200 नैनोमीटर से कम लंबाई वाली पराबैंगनी विकिरणों का अवशोषण कर ऑक्सीजन ओजोन में बदल जाती है और यह ओजोन 200 से 340 नैनोमीटर लंबाई वाली पराबैंगनी विकिरणों का अवशोषण करती है। तापमान की विलोमता के कारण इस मंडल में संवहन धाराओं का अभाव होता है। फलतः वायुमंडलीय विक्षोभों की अनुपस्थिति के कारण यह मंडल वायु परिवहन की दृष्टि से आदर्श परिस्थितियों से युक्त है। इस मंडल में 15 से 25 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच शीत ऋतु में उच्च अक्षांशों, विशेषकर स्कैंडिनेविया, आइसलैंड, अलास्का और उत्तरी कनाडा में मदर ऑफ़ पर्ल या नाइक्रियस क्लाउड्स नामक बादलों का भी निर्माण होता है। समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच विद्यमान संक्रमण क्षेत्र को समताप सीमा कहते हैं। मध्य मंडल समताप मंडल के ऊपर 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक मध्य मंडल का विस्तार है। इसमें ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती जाती है। यह कमी 5 डिग्री सेंटीग्रेड से माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक होती है। यहाँ वायु का घनत्व बहुत ही कम होता है, फलतः ओजोन गैस द्वारा पराबैंगनी विकिरण के अवशोषण की प्रक्रिया अस्तित्व में नहीं आ पाती है। इस मंडल में अल्प मात्रा में विद्यमान कार्बन डाइऑक्साइड सौर ऊर्जा को अंतरिक्ष में विकिरित करती है, फलतः तापमान में कमी आती है। वायुमंडल की सभी परतों में से मध्य मंडल में सबसे कम तापमान पाया जाता है। यह तापमान मध्य मंडल की ऊपरी सीमा पर माइनस सौ डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है। इस मंडल में उल्काएँ जलकर भस्म हो जाती है। उल्काओं की राख के कणों पर हिम के घनीभवन से मध्य मंडल के ऊपरी भाग अर्थात मध्य सीमा के समीप निशा दीप्ति मेघों का निर्माण होता है। यह मेघ सामान्यतया रात्रि में ही बनते हैं और इन्हें उत्तरी गोलार्ध में मध्य मई से मध्य अगस्त और दक्षिणी गोलार्ध में मध्य नवंबर से मध्य फरवरी के बीच में देखा जा सकता है। ये बादल यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका आदि में देखे जा सकते हैं। मध्य मंडल और तापमंडल के बीच फैले संक्रमण क्षेत्र को मध्य सीमा कहते हैं। तापमंडल यह मंडल धरातल से 80 किलोमीटर की ऊंचाई से लेकर लगभग 550 किलोमीटर की ऊंचाई तक विस्तृत है और यह वायुमंडल की सबसे मोटी परत है अथवा सबसे मोटा मंडल है। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में तेजी से वृद्धि होती है और इसकी सबसे ऊपरी सीमा पर तापमान 1500 डिग्री से 1700 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच प्राय पाया जाता है। इस परत में वायुमंडलीय गैसों की विरलता है, फलतः इसमें से होकर सौर पवन के प्रोटॉन्स आसानी से गुजरते हैं। ये प्रोटॉन्स वायु के अणुओं से टकराकर उनकी गति को कम कर देते हैं। इससे इस मंडल में तापमान बढ़ने लगता है। साथ ही सौर पवन द्वारा अणुओं से इलेक्ट्रॉन्स के पृथक्कीकरण से आयंस का निर्माण होता है। आयनीकरण की यह प्रक्रिया तापमंडल के निचले भाग में संपन्न होती है, जिसे आयन मंडल कहते हैं। आयन मंडल आप सभी जानते हैं, रेडियो तरंगों को भूपृष्ठ पर परावर्तित कर बेतार संचार को संभव बनाता है। आयनीकरण की प्रक्रिया उच्च अक्षांशों में सर्वाधिक प्रभावशाली होती है, क्योंकि आयनीकृत कण पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्रों, विशेषकर ध्रुवों की तरफ़ अधिक आकर्षित होते हैं। जब इस मंडल में आयंस अपने इलेक्ट्रॉन्स के साथ पुनः संयुक्त हो जाते हैं, तब फोटॉन्स का निर्माण होता है और ये फोटॉन्स ही ध्रुवीय प्रकाश ज्योति अरोरास को जन्म देते हैं। तापमंडल के ऊपरी भाग, जिसे वैज्ञानिकों ने आयतन मंडल कहा है, उसकी कोई ऊपरी सीमा सुस्पष्ट नहीं है। इसके बाद अंतरिक्ष का विस्तार है, जिसमें सैटेलाइट्स की ऑर्बिट कक्षा स्थापित की जाती है। उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश ज्योति को मध्य रात्रि के समय दो तीन घंटों की अवधि में विशेषकर अमावस्या के पश्चात देखा जाता है। यह कनाडा के उच्च आर्कटिक क्षेत्रों में, उत्तरी संयुक्त राज्य अमेरिका और उत्तरी यूरोप में सामान्यतया देखी जाती है और यह प्रकृति का एक बहुत ही विलक्षण नज़ारा है।